Hello and welcome to the Flick Addict. आज मैं आपके साथ कुछ ऐसी फिल्में डिस्कस करने जा रहा हूँ जिनके पार्ट टू या पार्ट थ्री ज़रूर बनने चाहिए। इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखना क्योंकि ये बहुत सारी एक्साइटिंग फिल्म्स कवर करने वाला है। आइए शुरू करते हैं। नंबर पाँच पे जो फिल्म है उसका नाम है mardaani. जी हाँ, rani mukherjee की फिल्म mardaani. इसके ऑलरेडी पार्ट टू भी आ चुका है, तो mardaani वन और mardaani टू के बाद फैंस वेट कर रहे हैं mardaani थ्री का। mardaani एक ऐसी फिल्म है जिसने हमें दो नए टैलेंट्स दिए हैं। mardaani वन में जो विलन बने थे एक्टर ताहिर राज भसीन, वो एक्सट्रीमली टैलेंटेड है और उसके बाद उनका करियर शाइन किया है। और हाल ही में उन्होंने फिल्म की थी लूप लपेटा, ये काली काली आंखें उनकी सीरीज़ आई थी, तो उनका करियर टॉप नॉच तरीके से चल रहा है। और दूसरी पार्ट में mardaani टू में जो विलन आए थे वो थे विशाल जेठवा, उनका भी करियर काफ़ी अच्छा चल रहा है। तो दो नए टैलेंट्स इंडस्ट्री को मिले थे इन दो एक्टर्स के रूप में इस फिल्म की बदौलत। अगर बात करें rani mukherjee की, तो rani mukherjee दोनों ही फिल्मों में सॉलिड रही हैं। शिवानी शिवाजी रॉय का उन्होंने टॉप कॉप प्ले किया है दोनों ही फिल्म्स में। पहली जो फिल्म है वो child trafficking, human trafficking and forced prostitution पे बेस्ड थी और जो दूसरी फिल्म थी वो रेप्स पर बेस्ड थी और, अ, वायलेंस अगेंस्ट वुमेन पर बेस्ड थी। और दोनों ही फिल्मों ने ऑडियंसेस को खूब एंटरटेन किया था। तो हमारी यशराज से यही रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ mardaani थ्री को जल्दी जल्दी रिवाइव करें और हमें rani mukherjee को एक बार फिर से शिवानी शिवाजी रॉय के रूप में दिखाएं। दूसरे नंबर पे जो फिल्म है वो है jagga jasoos. मुझे पता है इस फिल्म का कभी रीमेक बन नहीं सकता, लेकिन उम्मीद रखने में क्या ही बुरा जाता है। sequel क्यों नहीं बन सकता? jagga jasoos एक महंगी फिल्म थी, अबव हंड्रेड करोड़ के बजट की फिल्म थी और बॉक्स ऑफिस पर ये बुरे तरीके से फ्लॉप हो चुकी थी। इस फिल्म के लिए नेगेटिव वर्ड ऑफ माउथ तो आया ही आया, लेकिन साथ में उसी दौरान रणबीर और कटरीना का सेपरेशन चल रहा था। रणबीर और डायरेक्टर अनुराग बासु के बीच में फॉल आउट चल रहा था। रणबीर इस फिल्म के साथ एज प्रोड्यूसर भी जुड़े थे और इस फिल्म की मुश्किलें बढ़ती ही जा रही थी राइट फ्रॉम द वर्ड को। ये फिल्म बनकर तैयार थी, लेकिन इसे रिलीज़ होने में भी काफ़ी वक्त, काफ़ी स्ट्रगल लगा। अनाउंस हुआ था कि jagga jasoos के तीन पार्ट्स होंगे, एक ट्रिलॉजी फिल्म होगी, लेकिन आसार नज़र नहीं आते कि इस फिल्म का दूसरा भाग भी बनेगा। jagga jasoos एक म्यूज़िकल एडवेंचर कॉमेडी फिल्म थी, एक ऐसा जॉनर जो इंडिया ने कभी देखा नहीं था, ट्राई नहीं किया था। एंड ट्रस्ट मी, ये फिल्म बहुत ज़्यादा एक्साइटिंग है। अनुराग बासु के करियर की one of the best films है। इनफैक्ट हिंदी सिनेमा की one of the best films में से एक है jagga jasoos. अगर आज भी आप इस फिल्म को भरपूर भरपूर प्यार दें तो शायद मेकर्स इसका पार्ट टू ले आएँ।
नंबर तीन पे जो फिल्म है उसका नाम है bhootnath. बंकू और bhootnath के बीच की जो केमिस्ट्री थी वो हमें आज भी याद है। आज भी याद है जब amitabh Bachchan से बंकू का हाथ छूट जाता है और वो सीढ़ियों से कैसे गिरता है। वो फिल्म एक आइकॉनिक फिल्म थी जिसके बाद bhootnath रिटर्न्स बनाई गई। bhootnath रिटर्न्स का म्यूज़िक भी हिट हुआ, उसकी स्टोरी लाइन भी अच्छी थी और उसे नितेश तिवारी ने डायरेक्ट भी किया था, जो जाने जाते हैं अपनी फिल्म्स जैसे दंगल, चिल्लर पार्टी और हाल ही में बवाल के लिए। तो bhootnath 1, bhootnath 2 दोनों ही फिल्में काफ़ी सक्सेसफुल हुई थी बॉक्स ऑफिस पर और अब वक्त आ गया है कि हमें इस फिल्म का भी एक थर्ड पार्ट देखने को मिलना चाहिए। नंबर दो पे जो फिल्म है उसका नाम है jism. अगर इंडिया में किसी ने इरोटिक थ्रिलर बनाने की कोशिश की है और सक्सेसफुल हुए हैं उसमें, तो jism एक ऐसी फ्रेंचाइज है जिसे और आगे बढ़ाया जाना चाहिए। अगर jism 1 की बात करें तो उस वक्त की सबसे बोल्ड इरोटिक फिल्म में से एक थी। उसके गाने सुपर हिट थे। जॉन और बिपाशा के बीच की जो केमिस्ट्री थी वो सिजलिंग एंड ब्लेजिंग हॉट थी और बाद में इस फिल्म का sequel बना जिसे pooja bhatt ने डायरेक्ट किया था, jism2, जो बेसिकली sunny leone को hindifilm इंडस्ट्री में लॉन्च करने के लिए एक लॉन्च पैड का काम ही करता है। jism2 भी काफ़ी इरोटिक थी, टिटिलेटिंग थी और अब लगता है कि hindifilm इंडस्ट्री में अगर कुछ इरोटिका में बनाना है तो jism फ्रेंचाइजी के साथ खेला जा सकता है और jism 3 बनाई जा सकती है। नंबर 1 पे without a doubt the most loved film franchise, yes it is Tanu weds Manu and Tanu weds Manu returns. Tanu weds Manu का फर्स्ट पार्ट एक ऐसे वक्त में आया था जहां लव स्टोरीज कुछ ज़्यादा अच्छा कर नहीं रही थी, क्योंकि tanu weds manu का पार्ट 1 इतना रिलेटेबल था, स्मॉल टाउन में सेट था, एक अनएबैशडली फ्री स्पिरिटेड और स्पंकी लड़की के किरदार को दिखाता था, इसीलिए लोगों ने उसके फर्स्ट पार्ट को प्यार दिया और सेकंड पार्ट ने तो हिस्ट्री ही क्रिएट कर दी। Tanu weds Manu returns by far India की one of the most successful films में काउंट होती है। महज 40-50 करोड़ के बजट में बनी ये फिल्म 200 करोड़ तक की कमाई कर गई थी बॉक्स ऑफिस पे। kangana ranaut के करियर की सबसे सक्सेसफुल फिल्म्स में से एक है tanu weds manu returns और उन्होंने दोनों तनुजा त्रिवेदी और दत्तो के किरदार में जान डाल दी थी। ये किरदार इतने आइकॉनिक हैं, ये फिल्म इतनी आइकॉनिक है कि आप जब चाहे इस फिल्म को लगा लीजिए, आप कभी बोर नहीं हो सकते। अब वक्त आ गया है कि हमें tanu weds manu 3 भी देखने को मिले। तो ये थी मेरी टॉप 5 फिल्म्स जिनके हमें पार्ट 2 या पार्ट 3 देखने को मिलने चाहिए। आप कमेंट्स में बताइए कि आप किस फिल्म का सेकंड या थर्ड पार्ट देखना चाहेंगे और अगर आप इस वीडियो का पार्ट 2 देखना चाहते हैं वो भी मुझे कमेंट्स में बताइए। मैं आपके कमेंट्स रीड करता हूं, तो प्लीज़ अपना प्यार ही दिखाइएगा, नफरत नहीं। मेरा नाम है नवजोत, फिर मिलेंगे। Good bye.